Hello everyone, welcome back to my channel. Friends, आज के इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ मखाने और आलू चाट की हेल्दी और इजी रेसिपी, जो कि न्यूट्रिएंट से भरपूर है और आप इसको एज अ इवनिंग snacks या फिर छोटी मोटी भूख लगने पर इजीली बना सकते हैं। तो अगर आपको मेरे चैनल पर ये रेसिपी पसंद आती है तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिएगा एंड मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। साथ ही साथ बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें ताकि मेरे चैनल पर आने वाले वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। मखाना आलू चाट बनाने के लिए हम एक पैन में एक चम्मच घी लेंगे। घी जब थोड़ा गर्म हो जाए तो उसमें एक से दो चम्मच मूंगफली डालेंगे और मूंगफली को हम लाइट ब्राउन होने तक भून लेंगे। आप चाहें तो मूंगफली को ड्राई रोस्ट भी कर सकते हैं। मूंगफली को लाइट ब्राउन और क्रिस्पी होने तक भूनने के बाद हम निकाल लेंगे। अब हम सेम पैन में ही जो घी बचा हुआ है इसमें ही हम मखाने को भी भूनेंगे। मैं यहाँ पर तीन कप मखाना ले रही हूँ, आप अपनी ज़रूरत के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा ले सकते हैं। मखाने को भी हम लाइट ब्राउन होने तक और क्रिस्पी होने तक भूनेंगे। फ्रेंड्स, अगर आप ज़्यादा हेल्थ कॉन्शियस हैं, आप घी नहीं लेना चाहते तो आप मखाने को भी ड्राई रोस्ट कर सकते हैं। मखाने को क्रिस्पी होने तक भूनने के बाद हम इसको एक बर्तन में निकाल लेंगे। इसके साथ ही हमने जो मूंगफली भून कर रखी थी वो भी हम मखाने के साथ डाल लेंगे। इसके बाद हम इसमें बॉईल किया हुआ और कटा हुआ आलू डालेंगे। मैंने यहाँ पर दो मीडियम साइज़ के आलू लिए हैं। अब इसमें आधे से एक चम्मच या फिर टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक ऐड करेंगे। साथ ही साथ एक चम्मच चाट मसाला डालेंगे। इसके साथ इसमें एक चम्मच भुना हुआ ज़ीरा पाउडर ऐड करेंगे और इसके साथ इसमें डेढ़ से दो चम्मच नींबू का रस ऐड करेंगे। और इसके साथ इसमें दो चम्मच मैं यहाँ पर हरा धनिया ऐड कर रही हूँ। हरे धनिए से ना इसमें टेस्ट बहुत अच्छा आएगा, तो हरा धनिया आप ज़रूर डालें। और हरा धनिया डालने के बाद इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। मैंने यहाँ पर सारे इंग्रेडिएंट्स को अच्छे से मिक्स कर लिया है और एंड में हम थोड़ा सा हरा धनिया और ऐड करेंगे। तो हमारी Delicious, Healthy और फटाफट से बनने वाली मखाना आलू चाट बनकर बिल्कुल तैयार है।
आप इसे एक बार ज़रूर ट्राई करिए, आपको ये ज़रूर पसंद आएगी। फ्रेंड्स, अगर आपको मेरे चैनल पर मखाना आलू चाट की ये रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ एक लाइक ज़रूर कीजिएगा। आपका एक लाइक मेरे लिए बहुत वैल्यू रखता है। साथ ही साथ मुझे कमेंट भी कीजिएगा। और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं, फर्स्ट टाइम देख रहे हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। मैं मिलूँगी आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Till then take care, bye bye and thank you.